आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास 11 थे इंग्लिश इश्नेप शोट में दा अड्रेस लेसन के कोशिन अंसर किये चलिए सुरुवात करते हैं पहला कोशिन दिया गया है Have you come back? said the woman महिला ने कहा कि क्या तुम वापस आ गई? आ चुकी हो I thought that no one had come back मैंने तो सोचा था कि कोई वापस नहीं आया है Does this statement give some clue about the story? क्या ये जो statement है जो inverted coma में है ये statement कहानी से संबंदित कोई clue या कोई सबूत आपको देता है? If yes, what is it? यदि हाँ तो वह क्या है? कौन सा clue है? चलिए, आंसर के और चलते हैं This statement indicates that the two families knew each other ये statement इस बात का संकेत देता है कि दो परिवार एक दूसरे को जानते हैं They state nearby, वे पास में रहे होंगे रहे, and were probably familiar और सायद वह familiar भी होंगे Familiar मतलब दोनों के बीच में, दोनों परिवारों के बीच में अच्छे संबंध होंगे When the war was on जब युद्ध चल रहा था, चालू था Some people left their homes to take refuse in distant lands कुछ लोग उनके घर छोड़कर पास की जमीन में या पास के गाउं में, जमीन में, सहर में Refuse मतलब सरण लेने के लिए महाँ पर चले गया Refugee बन कर चले गया Refugee मतलब सरणार थी People who remained there Thought that those who had left would never return और वे लोग जो की वहीं रह गए युद्ध के दोरान लोगों ने ये सोचा कि साइद वो अब कभी लोट कर नहीं आएंगे Mrs. Darling thought that the entire family of Mrs. S was killed during the war और Mrs. Darling ने भी यही सोचा था कि Mrs. S का पुरा परिवार जो है अब कभी वापस नहीं आएगा कहानी हमने पड़ी हुई है इस्टोरी हमने अच्छे से पड़ी हुई है तो इस्टोरी आपको यह अच्छे से याद है तो आपको सारी चीज़े clear होती जाएंगी कि Mrs. Darling कौन है Mrs. S कौन है उनके लड़ी की कौन है ठीके ना नेक्स्ट कॉश्चन की और चले इस्टोरी दा एड्रेस इस डिवाइड़ेट इंटू प्रिवार एंड पोस्टवार टू टाइम्स इसको दो भागों में बताया गया है डिवाइड इंटू टू प्रिवार मतलब युद्ध से पहले की कहानी पोस्टवार मतलब युद्ध के बाद की कहानी कहानी की जो नरेटर है जो एक लड़ी की है वहां किस प्रकार की पीडा ये किस पकार की इस्तिती से होकर गुजरी है ठीक है ना दोनों समय में ये हमें इसमें देखना है आंसर होगा युद्ध के पहले लड़की का परिवार एक धनी परिवार था रीज था रुपिया पेसे वाला था और उनके घर में काफी कीमती सामान थे पसेशन्स थे घर के समान थे हाउस होल्ड्स थे पसेशन का आर्थ होता है कोई ऐसी वस्तु जिस पर हमारा अधिकार हो उसको पसेशन मुलता है जब युद्ध शुरू हुआ मिसेश डॉर्लिंग इस्टेबलिस्ट कॉन्टेक्ट विद देम और फ्रिक्वेंटली का आर्थ यह है कि लकातार जाते रहना जासे आज चली गई फिर दो दिन बाद फिर तीन दिन बाद फिर चार दिन बाद इसे निरंतर घर पर उनके जाती रहती थी जब जब भी वहां मिसेस एस के घर जाती थी मिसेस डॉर्लिंग तो वस्तुएं वहां से ले लेकर आती थी और इस विश्वास में लेकर आती थी कि यदि ऐसी इस्तिती बने कि आपको आपकी जगे छोड़नी पड़े तो आपका जो समान यह वेस्ट नहीं जाएगा और में इनको समाल के रख वह लड़की जो की the address जो address उसकी मां के द्वारा बताया गया तो उस एड्रेस पर जब जाती है the girl suffered a lot मतलब युद्ध के बाद लड़की काफी पीडित रही हर मदर डाइड उसकी मां डाइड मतलब मर गई सांत हो गई देहानत हो गया she had to live in a rented house उसको किराय के घर पर रहना पड़ा रेंट से rented बनाए है rented मतलब किराय का घर हर मदर है टोल्ड हर अबाउट डियर पाजेसंस लाइंग मिसेस डोर्लिंग्स एंड गर्ल वांटेड हर बिलोंग बैट लड़की की मां ने उसे बता रखा था कि अपना जो सामान है जो पड़ेसंस हैं वो मिसेस डोर्लिंग के यहां पर है ओर एडर्रेस भी बता दिया था लड़की चाहती थी कि उसका सारा belonging मतलब उससे संबंदित जो भी सामान है वह सामान वापस लेकर आए बट वेन सी मैट मिसेश डॉर्लिंग परंतु लड़की जब मिसेश डॉर्लिंग से मिली सी सा हर कुड बीहेवियर उसने कॉल्ड बीहेवियर माफ कीज़ेगा उस महिला का बीहेवियर बदला हुआ बीहेवियर देखा मतलब cold behavior का मतलब यहां पर यह है कि Mrs. Dodling का उसके प्रती जो behavior था वो change था और not interested था इसलिए इसको cold behavior कहा गया है she lost interest in those things और उन चीजों में अपनी जो रूची उसको थी वह रूची वो lost हो जाती है उसकी वो रूची नहीं रहती है, खो जाती है the girl finally decided to leave that house अंतता लड़की ने निड़े लिया कि वह उस घर को छोड़ देगी उस address को छोड़ देगी और दूसरी बार कभी वहां जाना नहीं चाहेगी that house and forget the address forever और हम ऐसा के लिए उस पते को उस address को भूलना चाहती question number third है why did the narrator of the story the address want to forget the address कहानी की जो कथा वाचक है narrator मतलब जो हमें कहानी सुना रहा है कथानक वो लड़की वह उस address को क्यों भूलना चाहती है अभी पिछले question में हमने यह देही लिया है important question है the narrator went to the house of the lady narrator उस address पर जाती है who had promised to keep the valuable items of her mother safe during the war who मतलब जो की जो की मतलब यह who किसके लिए प्रयोग हुआ है उस महिला के लिए उस lady के लिए प्रयोग हुआ है जो उसका सामान ले कर गई है जो की यह promise कर चुकी थी कि वह उसके घर के सारे items को सुरक्षित रखेगी जब narrator उसकी positions उसकी belongings उन items को जब वो टेस्टलेस मेनर में उसके घर देखती है किसके घर उस मिसेज डॉर्लिंग के घर she wanted to forget the address तो वह फिर उस पते को भूल जाना चाहती है and leave the house और उस घर को छोड़ कर चली जाती है her belongings had lost all their emotional value for her और उसके घर के सारे सामान उसके लिए जो भावनात्मक कीमत रखते थे वह सब खो चुके है ऐसा उसको महसूस होता है इसलिए वह address को भूलना चाहती है next question है the address is a story of human predicament that follows war the address नाम की जो कहानी है इसमें मानवी इस्तिती को बताया गया है युद्ध के दोरान या युद्ध के बाद मानों की इनसान की किस वरकार की इस्तिती रहती है उसको इसमें बताया गया है तो इस बारे में आप क्या टिपपनी करते हैं तो इसका answer होगा the phenomenon of war brings a lot of suffering for human beings युद्ध की जो घटनाए होती है वह मानवी पीडाओं से भरी रहती है it brings death and destruction with it इसमें म्रत्यू और विनास चुपा रहता है लाता है युद्ध जब लड़ाई होती है दो देशों के बीच में तो उसमें death or destruction आता है the story, the address is based on this theme और the address नाम की कहानी भी इसी theme पर आधारीत है during the war, युद्ध के दोरान the narrator's mother leaves all the valuable things with Mrs. Dorlings who was familiar to her युद्ध के दोरान narrator की जो मा है वो अपनी सारी कीमती वस्तों को Mrs. Dorlings के हाँ छोड़ देती है जो कि उनके लिए familiar होती है the mother dies, मा मर जाती है many years later when the narrator returns to Mrs. Dorlings to take all her belongings back कई वर्सों बाद जब narrator अपने उसी सामान को जो उसकी मा के द्वारा Mrs. Dorlings के हैं छोड़ा गया था उसको जब वापस लेने के लिए आती है she saws no sympathy for her तो उसको वहाँ पर वह साहनुभूती वह sympathy नहीं मिलती है जिसकी उसे उमीद थी she does not allow her to enter the house यहाँ तक कि उसने अपने घर में उसे प्रवेस करने के लिए भी अनुमती नहीं दी does we find that the war leaves the world devastated not only on the physical level but on the emotional level as well तो यहाँ पर हम यह कह सकते हैं कि युद्ध के बाद या युद्ध के द्वरान किसी वेक्ति के physical ही नहीं मानसिक रूप को भी सफर किया याता है युद्ध की जो घटना होती है उसमें मानव सारे रिक और मानसिक रूप से पीडित रहता है यह हमने इस कहानी में देखा है कुछ और भी questions है जो कि exam में पूछे याते हैं और हमें पता होना चाहिए what was the address of Mrs. Dorling Mrs. Dorling का पता क्या था अगला question है रिकोगनाईज मतलब पहचानना नरेटर Mrs. Dorling को कैसे पहचानती है कि हाँ यह मैं सही address पाई हूँ वो उसे ऐसे पेचान लेती है कि उसने उसकी मार्ग की हरे रंग की sweater पहनी है जो कि उसकी मार्ग की थी इसलिए उस sweater से वो पहचान लेती है थार्ड़ question है how would you define the character of the narrator narrator के character को आप कैसे define करेंगे the narrator is a very emotional person यहाँ पर जो narrator है मतलब वो लड़की जो हमें कहानी सुना रही है वो एक emotional person है emotional मतलब भावक फिकती है she is an intelligent and devoted daughter वो एक बुद्धी जीवी और devoted daughter मतलब जो अपनी माँ और अपने परिवार के प्रती समरकित है she loud and respected her mother वो अपनी माँ से प्रेम करती है उसका सम्मान करती है बट she does not like the idea of Mrs. Dorling परन्तु Mrs. Dorling के हाँ सामान भेजना या उनसे किसी प्रकार का कोई familiar relation रखना इसको वो लाइक नहीं करती है she visited 46 मारकोनी स्ट्रीट twice to see दो बार वहाँ address पर जाती है देखने के लिए मिलने के लिए touch and remember उन वस्तुओं को छूने के लिए उन्हें याद करने के लिए हर मदर्स belonging जो कि उसकी मान से संबंध रखती है ठीक है तो वीडियो आपको कैसा लागा कमेंट्स करके यह रोब बताएं साथ ही अपने दोस्तों के साथ सेर जरूर करें Thank you very much for watching and take care